नमस्कार दोस्तों,
आपका नाम क्या है?
मेरा नाम Kalidas Wable है।
आपका प्रोजेक्ट कहाँ पर है?
अ, मेरा प्रोजेक्ट ये महाराष्ट्र पूना बारामती में है।
ये हरा हरा दिख रहा है वो क्या है?
ये चीज़ हरा हरा दिख रहा है वो अझोला है, वो अ, सबसे तेज़ बढ़ता है।
इसका उपयोग क्या है?
ये हम गाय को खिलाने के लिए करते हैं और गाय, बकरी, मुर्गी, मछली वो सबसे ज़्यादा तेज़ बढ़ती है इससे और अच्छी तरह से खाती है।
गाय को खिलाने से क्या फ़ायदा होता है?
अ, क्या होता है, गाय को अ, दूध देने के लिए प्रोटीन की ज़रूरत रहती है। इसमें प्रोटीन सबसे ज़्यादा है और गाय जब दूध देती है तो उसको प्रोटीन ज़्यादा लगता है और गाय ख़राब होने लगती है। तो हम ये खिलाने से गाय का प्रोटीन का रिक्वायरमेंट पूरा हो जाता है और इसमें नत्र रहता है, नत्र बोले तो यूरिया, गाय को ये भी चीज़ चाहिए। ये चीज़ देने से प्रोटीन, नत्र और मिनरल्स मिलते हैं गाय को। गाय का दूध बढ़ता है, गाय ख़राब नहीं होती है, गाय बीमार नहीं पड़ती, गाय की सेहत बहुत अच्छी रहती है और बाहर से अ, कोई चीज़ देने से अ, देने की ज़रूरत नहीं रहती गाय को, इसलिए हम ये गाय को खिलाते हैं।
और मुर्गी को खिलाने के क्या फ़ायदे हैं?
हाँ, मुर्गी को भी अ, अंडा देने के लिए प्रोटीन लगता है और मांस देने के लिए भी प्रोटीन लगता है और इससे स, इसमें अझोला में सबसे ज़्यादा प्रोटीन है, इसलिए हम गाय को, मुर्गियों को भी देते हैं। और इतना सस्ता प्रोटीन वाला कोई चीज़ नहीं है और गाय अ, मुर्गी बहुत बहुत पसंद करती है इसे, इसलिए हम मुर्गी को खिलाते हैं।
और बकरी को खिलाने से क्या फ़ायदा होता है?
हाँ, वही इसी तरह जिनको अ, मांस बढ़ाना है, मीट बढ़ाना है, उनको प्रोटीन की ही ज़रूरत पड़ती है। इसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन है और अ, बकरी भी बहुत अच्छी तरह से खाते हैं। जो हम बकरी को दाना देते हैं वो दाना देने की अ, ज़रूरत नहीं है और कम दिया तो भी चल सकता है, इसलिए हम ये बकरी मछली को भी दे दे सकते हैं। अ, गाय, बकरी, मछली और खेत में भी हम डाल सकते हैं खाद के लिए।
अझोला के इतने सारे फ़ायदे हैं तो लोग क्यों नहीं करते?
हाँ, लोगों को ये करना है, लोग करते भी है। सब लोग क्या करते हैं, इसमें गोबर और मिट्टी डालते हैं, तो गोबर और मिट्टी से प्रोडक्शन आता है, लेकिन जितना किसानों को रिक्वायरमेंट है उतना प्रोडक्शन आता नहीं है। और लोग कुछ करते हैं तो उसमें गोबर रहता है, गोबर के वजह से उसका बास आता है। वो किसान उठा के गाय को डाले तो वो खाता नहीं, गाय खाती नहीं, क्योंकि उसका गोबर का बास आता है। और उसमें गोबर और मिट्टी डालने से प्रोडक्शन जितना चाहिए उतना आता नहीं। और फिर से बाद में क्या करना पड़ता है, दो महीने के बाद इसमें का मिट्टी और गोबर बाहर निकाल के फेंकना पड़ता है और बाद में इसमें मिट्टी और गोबर डालना पड़ता है, फिर से पानी डालना पड़ता है। वो बहुत झंझट का काम लगता है, इसलिए किसान कम कर रहे हैं अभी।
अ, अझोला अच्छा बढ़ने के लिए क्या करना चाहिए?
हाँ, ये हमें हमने अप, ये नई तकनीक डेवलप किया है। इसमें हम गोबर और मिट्टी डेवलप उसमें डालते नहीं हैं। इसमें हम माइक्रो जीवाणु और फर्टिलाइज़र डालते हैं और इसमें पानी चेंज करने की बार बार ज़रूरत नहीं है। कम से कम एक साल तक पानी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें हर दिन प्रोडक्शन भी बहुत ज़्यादा आता है और मिट्टी और गोबर नहीं है, इसलिए इसमें बास नहीं आता, किसी चीज़ का बास नहीं आता और उसकी थिकनेस भी बहुत अच्छी आती है, ग्रोथ बहुत अच्छी आती है, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन आता है।
आपका डेली प्रोडक्शन कितना है?
हमारा ये पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का ये पाउंड है। इसमें हमें हर दिन का सौ के जी प्रोडक्शन आता है।
अगर लोग आपसे सीखना चाहे तो आप सिखा सकते हैं?
हाँ, लोगों को हम सिखा सकते हैं। कोई लोग हमें ऑनलाइन भी सीख सकते हैं, आसपास के लोग आ भी सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है।
आप इतने सारे अझोला का क्या करते हैं?
हाँ, ये हम ड्राई करके एक कंपनी है हमारे बारामती में, वो कंपनी कैटल फ़ीड बनाने के लिए लेती है और हम उनको ड्राई करके देते हैं।
अगर किसान को बीज चाहिए तो आप उसे भेज देंगे?
हाँ, हम जिनको बीज चाहिए वो हमसे कॉल कर सकते हैं। हम पूरे इंडिया में कहीं भी ये बीज भेज सकते हैं। हम ट्रेन से पूरे इंडिया में बीज भेजते हैं।
आप किसान लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं?
हाँ, जो किसान हैं उनके पास खेती रहती है, जानवर रहते हैं और लोग कुछ ना कुछ नया करना चाहते हैं। तो जो गाय करते हैं, बकरी करते हैं, मछली करते हैं और मुर्गी के बड़े बड़े फार्म रहते हैं, देसी रहता है, एग्स देने वाला रहता है और बॉयलर रहता है, वो सब में ये यूज आता है। इसमें ज़्यादा सबसे ज़्यादा प्रोटीन है इसलिए, और ये हम किसान खुद यूज खुद उसका प्रोडक्शन लेते हैं। तो सब मेरे को लगता है सब किसानों ने ये अझोला करना चाहिए और हम तो लोगों को सिखाने के लिए तैयार है, तो वो लोगों ने इसका फ़ायदा लेना चाहिए। हाँ, जो लोग दूर है वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।